आप सभी को नवरात्रि की हार्दिक बधाइयाँ और आज हम बना रहे हैं नवरात्रि पे बनाई जाने वाली बहुत ही सिंपल सी चटनी। जी हाँ जिसके साथ आप सारे फ्लेवर खा सकते हैं। तो हमने लिया है एक इंच का अदरक का टुकड़ा और हमने ली है आठ दस हरी मिर्चें और साथ ही हमने ली हैं, देखो पंद्रह बीस हमने काली मिर्चें ली हैं और इसमें एक चम्मच सेंधा नमक डाला है, एक चम्मच हम इसमें भुना हुआ जीरा डालेंगे और इसमें एक नींबू का रस डालेंगे और उसके बाद हम क्या करेंगे, हमने ये देखिए दो एक ब्रंच हमने ली है धनिया की और दो ब्रंच ली हैं हमने पुदीना की। तो वो दोनों हमने अच्छी तरीके से तोड़ के और फिर उसको धो के रख दिया था। तो ये देखिए, पहले मैं थोड़ा धनिया डालूँगी जितना हमारे जार में आ जाएगा और मैं इसको पीस लूँगी। तो चलिए इसको पीस लेते हैं और पीसने के बाद देखिए, ये देखिए, ये इस तरीके का हो गया है। थोड़ा सा चाहे तो आप पानी ऐड कर सकते हैं अगर आपको पीसने में प्रॉब्लम हो रही है। अब बचा हुआ सारा हरा धनिया और पुदीना जो है वो हम इसके अंदर ऐड कर देंगे। तो ये देखिए सारा दूसरी बार में आ गया है। एक बार में सारा नहीं आएगा तो, तो आप थोड़ा थोड़ा करके पीस लीजिएगा। और इसको भी हम एक बार पीस लेते हैं। और पीसने के लिए आप इसको बंद चलाना बंद चलाना करके पीस सकते हैं। और ये देखिए कितनी शानदार चटनी बनी है। पूरे आप नवरात्रों में इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। और ये चटनी का फ्लेवर आपको कैसा लगा ये आप ज़रूर बताएँगे। इसको अब हम क्या करेंगे, एयर टाइट कंटेनर में इसको रख लेंगे आराम से। और साथ ही पूरे हफ़्ते के लिए चल जाएगी ये। तो अगर आपको ये चटनी की रेसिपी पसंद आई हो, चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें शेरा वाली माता के दीवानों के साथ ये चटनी की रेसिपी। तो इसको हम रखते हैं स्टोर करके और शुरू करते हैं नवरात्रों की नई नई रेसिपियाँ। तो आप चैनल को सब्सक्राइब करेंगे तो साथ में बेल आइकन का बटन ज़रूर दबा लीजिए, जिससे कि हर रेसिपी आपके पास पहुंच सके। नई नई रेसिपियों के साथ मिलते हैं। बाय।